Welcome again. तो देखिए आज की इस वीडियो में अपने एक्सरसाइज जो वन बी है वो कंप्लीट करेंगे। Question eight to fifteen आज के इस वीडियो में अपने कंप्लीट कर देंगे। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के एंड तक जरूर देखें, वहाँ पर मैं आपको पूरा प्रोसेस समझाऊंगा कि आप पीडीएफ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या है question number eight, verify that. आपको ये वेरीफाई करना है minus into minus is equal to x when x is equal to a is seven by six and b is minus eight by nine. आपको ये दो चीज़ें बतानी है कि जब a की वैल्यू मतलब जब x की वैल्यू a हो मतलब सेवन बाई सिक्स हो, और जब b हो मतलब माइनस एट बाई नाइन हो, तब क्या इसका आंसर आता है। आपको वेरीफाई करना है, मतलब left hand side is equal to right hand side prove करना है। तो देखिए वही हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, x की जगह हम पुट क्या करेंगे सेवन बाई सिक्स, तो minus minus seven by six. अब ये दोनों माइनस क्या है, ये आपके इक्वेशन में पहले से ही पड़े हैं। तो माइनस इंटू माइनस क्या हो गया, प्लस। देखिए मैं आपको पहले समझा चुका हूँ, एक बार फिर देखिए, माइनस को जब मल्टीप्लाई करते हैं माइनस से तो आपकी जो टर्म आती है वो क्या आती है, पॉजिटिव आती है। ठीक है, जब पॉजिटिव टर्म को मल्टीप्लाई करते हैं माइनस टर्म से तो आपकी जो टर्म आती है, आपका जो आंसर आता है वो क्या आता है, माइनस। फिर जब हम माइनस को मल्टीप्लाई करते हैं पॉजिटिव से तो आपका आंसर अगेन क्या आता है, माइनस। और यहाँ पर देखिए प्लस को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं प्लस से तो आपका आंसर क्या आता है, प्लस। तो आपको ये कुछ टर्म्स हैं पता होनी चाहिए, ये कई बार मैं डिस्कस कर भी चुका हूँ। तो यहाँ पर देखिए माइनस इंटू माइनस करने पर क्या आ गया, प्लस, मतलब सेवन बाई सिक्स आपका क्या आ गया, लेफ्ट हैंड साइड। अब हम राइट हैंड साइड देखेंगे तो राइट हैंड साइड में सिंपली एक्स है तो एक्स की वैल्यू पुट करेंगे सेवन बाई सिक्स। तो यहाँ से देखिए क्या हो गया, left hand side is equal to right hand side, hence verified, ये आपका वेरीफाइड हो गया। नेक्स्ट देखिए इसका बी पार्ट, बी पार्ट में बिल्कुल वही। अब यहाँ पर देखिए बी की वैल्यू क्या है, माइनस एट बाई नाइन है और दो माइनस पहले से ही इक्वेशन में पड़े हैं। तो देखिए सबसे पहले माइनस इंटू माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस की टर्म, तो माइनस एट बाई नाइन। अब देखिए क्या होगा, ये है माइनस का और ये प्लस का, प्लस इंटू माइनस माइनस, तो फाइनली आपका जो यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड आया वो क्या आया, माइनस एट बाई नाइन। और यहाँ से देखिए राइट हैंड साइड में जब हम सिंपली हमें एक्स की वैल्यू पुट करनी है वो भी क्या है, माइनस एट बाई नाइन, तो left hand side is equal to right hand side, hence it's verified. Next देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन। अब यहाँ पर भी आपको वेरीफाई करना है, लेकिन इक्वेशन थोड़ी सी डिफरेंट है। क्या है, minus bracket x plus y is equal to minus x plus minus y. अब यहाँ पर देखिए अगर अपने बात करें एक्स एंड वाई की, तो एक्स यहाँ पर है थ्री बाई फोर और वाई है आपके पास सिक्स बाई सेवन। तो चलिए लेफ्ट हैंड साइड में पुट करते हैं, minus three by four plus six by seven. अब यहाँ पर देखिए आपको ध्यान रखना है, डिनोमिनेटर जब भी डिफरेंट होते हैं तो हमें क्या लेना पड़ता है, एल सी एम लेना पड़ता है। अगर सेम होते हैं तो हम एज it is क्या करते हैं, न्यूमरेटर टर्म्स को ऐड या फिर सब्ट्रैक्ट कर देते हैं अकॉर्डिंग टू the symbol.
अब यहाँ पर देखिए फोर एंड सेवन, इसका जब हम एल सी एम लेंगे तो आपके पास क्या आएगा, ट्वेंटी एट। अब देखिए सब वही काम हमें करना है। फोर से जब हम ट्वेंटी एट को डिवाइड करेंगे तो आपका क्वोशेंट आएगा सेवन, उस क्वोशेंट को मल्टीप्लाई करना है न्यूमरेटर से। सेवन को जब हम ट्वेंटी एट से डिवाइड करेंगे तो आपके पास क्वोशेंट आएगा फोर, और आपके पास जो इसको न्यूमरेटर है सिक्स, उससे मल्टीप्लाई कर देंगे फोर को। तो three into seven twenty one, six into four twenty four, twenty one plus twenty four हो गया आपका फोर्टी फाइव, और प्लस इंटू माइनस माइनस, तो यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड आपके पास आ गया minus forty five by twenty eight. अब हम बात करते हैं राइट हैंड साइड की। तो राइट हैंड साइड देखिए minus x plus minus y, तो यहाँ पर पुट कर देते हैं देखिए, तो minus three by four plus minus six by seven. तो यहाँ पर देखिए क्या हो गया, फोर एंड सेवन का अगेन जब हम एल सी एम लेंगे तो आपके पास ट्वेंटी एट आएगा। फोर से जब डिवाइड किया ट्वेंटी एट को, क्वोशेंट आया सेवन, तो minus three into seven plus जब सेवन से डिवाइड करते हैं तो यहाँ पर आपका क्वोशेंट आता है फोर, तो minus six into four, three into seven minus twenty one, six into four minus twenty four. तो देखिए जब टर्म्स बिल्कुल सेम सिंबल की होती हैं तो हम उन्हें क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं और वही सिंबल लगा देते हैं। दोनों की दोनों टर्म्स क्या हैं, माइनस की हैं, तो twenty one plus twenty four forty five, symbol किसका, माइनस का, तो आपका आंसर क्या लिख देंगे, minus forty five by twenty eight. This is your answer. अब यहाँ पर देखिए right hand side is equal to left hand side is equal to right hand side, so hence it's verified. ये आपका क्या हो गया, वेरीफाइड हो गया। अब इसका देखिए जो बी पार्ट है, इसका जो बी पार्ट है ये आपका क्या है, होमवर्क है, ये आपको करना है अपने आप, ठीक है। बिल्कुल सिमिलर वे के अंदर जहाँ से जैसे हमने क्वेश्चन नंबर एट किया, जैसे क्वेश्चन नंबर नाइन किया, वैसे आप क्वेश्चन नंबर ये नाइन का बी भी कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टेन। अब देखिए क्वेश्चन को समझिए और थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि करना क्या है। सब्ट्रैक्ट, अब सबसे पहले सब्ट्रैक्ट का मतलब आपको सब्ट्रैक्ट करना है one by five from three by five. अब फ्रॉम के बाद में जो टर्म आती है आपको हमेशा ध्यान रखना है, ये रूल आपको हमेशा ध्यान रखना है क्या, कि फ्रॉम के बाद में जो टर्म आ रही है, ठीक है, वो हम लिखेंगे पहले, उसे हम लिखेंगे फर्स्ट, और दूसरी माइनस का सिंबल लगा के उसमें सेकंड नंबर क्या लिखेंगे, सेकंड, ठीक है। मतलब फ्रॉम के बाद में जो टर्म आ रही है क्या आ रही है, थ्री बाई फाइव, इसे हम लिखेंगे पहले, फिर लगाएंगे माइनस का सिंबल और फिर फर्स्ट वाली टर्म यहाँ पे हम लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या है, Three by five minus one by five. अब देखिए डिनोमिनेटर सेम है, सिंपली आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। डिनोमिनेटर को कॉपी कीजिए और जो न्यूमरेटर में जो टर्म्स हैं उसे लिखिए और जो सिंबल है एज it is copy कर दीजिए। तो three minus one by five, तो two by five is your answer. अब इसके अंदर ध्यान आपको सिर्फ यही रखना है कि फ्रॉम के बाद में जो टर्म आ रही है उसको हमने बाद में पहले लिखना है और बाद वाली जो ये पहले टर्म लिखी हुई है उसको हमने माइनस के बाद में लिखना है, ठीक है। अब देखिए question number two, four by nine from minus one by six. तो माइनस वन बाई सिक्स को पहले लिखा, माइनस का सिंबल लगाया और फोर बाई नाइन लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये दोनों के दोनों जो आपके डिनोमिनेटर हैं डिफरेंट हैं, तो इसके लिए हमें क्या लेना पड़ेगा, एल सी एम लेना पड़ेगा। अब एल सी एम लेना मैं आपको कई बार सिखा चुका हूँ। तो यहाँ पर देखिए सिक्स और नाइन का जो एल सी एम वो क्या आ जाएगा, एटीन आ जाएगा। तो हमने लिखना है एल सी एम। फिर देखिए सिक्स से जब हम डिवाइड करेंगे तो क्वोशेंट आएगा थ्री और न्यूमरेटर क्या है आपका वन, तो minus one into three. Again nine से डिवाइड करेंगे तो आपका क्वोशेंट आएगा टू, तो फोर इंटू टू, तो minus one into three minus three, minus four into two minus eight. तो देखिए दोनों के दोनों टर्म्स क्या है, माइनस की हैं, तो इन्हें हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। Minus three and minus eight आपका हो गया माइनस इलेवन बाई एटीन। तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या आ गया, minus eleven by eighteen. Next देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, यही क्वेश्चन नंबर जो टेन है उसी का थर्ड पार्ट है। तो यहाँ पर देखिए minus four by fifteen from three by ten, मतलब थ्री बाई टेन पहले आएगा, फिर माइनस का सिंबल आएगा, फिर ये माइनस फोर बाई फिफ्टीन की टर्म आएगी। तो देखिए minus three by ten minus minus four by fifteen. अब देखिए माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो three by ten plus four by fifteen. अब यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर डिफरेंट है, तो इसे हमें क्या लेना पड़ेगा, एल सी एम। तो टेन और फिफ्टीन का जो एल सी एम होता है वो क्या आता है, थर्टी आता है। तो वही जब हम टेन से डिवाइड करेंगे तो आपके पास क्वोशेंट आएगा थ्री, थ्री इंटू थ्री। फिर फिफ्टीन से जब हम डिवाइड करेंगे क्वोशेंट आएगा टू, फोर इंटू टू। तो three into three nine, four into two eight, eight plus nine seventeen by thirty is your answer. ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर फोर। अब क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर क्या है, three by minus four from four by five. अब देखिए फोर बाई फाइव को पहले लिखेंगे, फिर माइनस का सिंबल लगाएंगे और फिर हम क्या करेंगे, टर्म लिखेंगे थ्री बाई माइनस फोर। अब देखिए माइनस इंटू माइनस अगेन क्या हो गया आपका, प्लस हो गया। अब देखिए इस चीज़ से आपको कभी भी कंफ्यूज नहीं होना कि sir minus three by four है या फिर थ्री बाई माइनस फोर है या फिर माइनस थ्री बाई फोर है, तो ये सभी की सभी टर्म्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं, ठीक है।
तो देखिए क्या है, ये जो डिनोमिनेटर का सिंबल है इसे हम ऊपर ले जा सकते हैं, ठीक है, इसे नीचे भी ला सकते हैं और इसे हम यहाँ पर आगे भी ला सकते हैं। तो यहाँ पर ये तीनों की तीनों टर्म्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। तो माइनस इंटू माइनस हो गया आपका प्लस, तो four by five plus three by four. तो यहाँ पर देखिए फाइव एंड फोर का जो एल सी एम आएगा वो आपके पास क्या आएगा, ट्वेंटी। तो फाइव से जब डिवाइड करेंगे तो आपके पास क्वोशेंट आया four, four into four plus four से जब हमने डिवाइड किया तो क्वोशेंट आया five, three into five, four into four sixteen, three into five fifteen, sixteen plus fifteen thirty one by twenty is your answer. तो स्टूडेंट इसी के साथ आपका क्वेश्चन नंबर टेन भी कंप्लीट हो गया। तो चलिए नेक्स्ट करते हैं question number eleven. The sum of two rational number is five by eighteen. देखिए क्वेश्चन को, लैंग्वेज को बिल्कुल आराम से समझिए, उसके बाद में आपको ये क्वेश्चन इजी लगेंगे, ठीक है। मतलब दो रेशनल नंबर हैं, उनका जो सम क्या है फाइव बाई एटीन, मतलब उनको जब हमने ऐड किया तो हमारे पास जो आंसर आया वो क्या आया, फाइव बाई एटीन आया। If one of the rational number is one by eight then find the other one, ठीक है। दोनों में से वन क्या है, one by eight, and find आपको क्या दूसरा वाला आपको फाइंड करना है। तो मैंने क्या किया, let the other number is y, ठीक है, एक वन बाई एट है तो दूसरे को मैंने क्या मान लिया, y। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखिए y plus one by eight is equal to five by eighteen, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर हमने बात करें कि इन दोनों का सम मतलब one by eight plus five का जो सम करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, फाइव बाई एटीन, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमने ये इक्वेशन बना ली। अब यहाँ से देखिए plus y plus one by eight, तो यहाँ पर जाके क्या हो जाएगा माइनस का, तो y is equal to five by eighteen minus one by eight. अब यहाँ पर देखिए एट और एटीन दोनों के दोनों क्या हैं, डिफरेंट हैं, तो यहाँ पर हमें क्या लेना पड़ेगा, एल सी एम। अब देखिए मैंने आपको एल सी एम भी करके दिखा दिया है कि कैसे एल सी एम कर सकते हैं, स्टेप वाइज एल सी एम किया हुआ है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर two into two into two, देखिए two into two four, four into two eight, eight into three twenty four, twenty four into three seventy two, तो seventy two is your answer. अब ये आपका एल सी एम है। तो हमने क्या लिखना है, बिल्कुल सिंपली इसको डिनोमिनेटर में लिखना है। इसके डिनोमिनेटर से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आएगा फोर। उसके बाद आपको क्या करना है, न्यूमरेटर से क्वोशेंट को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो फाइव इंटू फोर माइनस जब हम एट से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आएगा quotient nine, one into nine, तो five into four twenty minus nine, तो देखिए ट्वेंटी माइनस नाइन होता है आपका इलेवन, तो वाई आपके पास क्या आ गया इलेवन बाई सेवेंटी।
Eleven by seventy two is your answer. ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए अपने करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। बिल्कुल सिमिलर है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी। What number should be subtracted. देखिए क्वेश्चन को समझना जरूरी है, समझ जाएंगे तो आपको क्वेश्चन इजी लगेगा, अदरवाइज जो क्वेश्चन है आपको टफ लगेगा। ठीक है, what should be subtracted from, देखिए इस वाले नंबर में से मैं क्या सब्ट्रैक्ट करूं to get minus thirteen by twelve, मतलब इस नंबर से मैं क्या सब्ट्रैक्ट करूं कि आपका आंसर ये आ जाए। तो मैंने क्या किया, let the number is y, number को क्या मान लिया y। तो देखिए seven by minus eight minus y is equal to minus thirteen by twelve, according to question ये इक्वेशन बनेगी। अब यहाँ से देखिए y को मैं इस तरफ ले गया और इसको इस तरफ ले आया। अब देखिए इक्वल टू के दूसरी तरफ ले जाते ही तो आपके जो सिंबल्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, डिफरेंट हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, minus seven by eight plus thirteen by twelve is equal to y. Y यहाँ से माइनस का उधर जाके क्या हो गया, प्लस का, माइनस थर्टीन बाई ट्वेल्व उधर आके क्या हो गया, प्लस का। अब यहाँ पर देखिए eight and eight and twelve, इसका जब हम एल सी एम लेंगे तो आपके पास क्या आएगा, ट्वेंटी फोर। अब देखिए एट से जब हमने डिवाइड किया तो क्वोशेंट आया थ्री, न्यूमरेटर सेवन, तो माइनस सेवन इंटू थ्री। फिर देखिए ट्वेल्व से जब हमने डिवाइड किया तो twenty four divide by twelve आता है आपका टू, और यहाँ पर देखिए न्यूमरेटर है आपका थर्टीन, तो thirteen into two, minus seven into three minus twenty one plus thirteen into two twenty six. तो minus twenty one plus twenty six आपका हो गया। यहाँ पर देखिए इसको सोल्व करते हैं, ये देखिए टर्म है माइनस की, ये टर्म है प्लस की, तो हमें क्या फाइंड करना पड़ेगा इसका डिफरेंस। तो twenty six minus twenty one होता है आपका फाइव, तो फाइनली जो आपका आंसर क्या आ गया, y is equal to five by twenty four, this is your answer. Next देखिए students question number thirteen, what should be subtracted from. देखिए ये कंपोजिट टर्म जो है इसमें से हम क्या सब्ट्रैक्ट करेंगे, आपके पास आंसर वन बाय टू आए। मैंने क्या माना, let the number is y, number क्या है y है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन तो देखिए क्या है, ये पूरी टर्म लिखी minus y is equal to one by two. अब देखिए y को हम इक्वल टू को इस तरफ लेके जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा प्लस का, और वन वन बाय टू को इस तरफ लेके आएंगे तो ये क्या हो जाएगा माइनस का। तो यहाँ पर देखिए अब हमने यहाँ पर फोर थ्री एंड फाइव इसका एल सी एम लिया तो हमारे पास क्या आया सिक्सटी। फोर से जब हमने डिवाइड किया क्वोशेंट आया फिफ्टीन, न्यूमरेटर है थ्री तो थ्री इंटू फिफ्टीन। अगेन जब हमने थ्री से डिवाइड किया तो क्वोशेंट आया ट्वेंटी, न्यूमरेटर है one, one into twenty. Five से जब हमने डिवाइड किया क्वोशेंट आया ट्वेल्व, टू इंटू ट्वेल्व। अब देखिए इन्हें फर्दर हम सोल्व कर देते हैं, three into fifteen forty five, one into twenty twenty, two into twelve twenty four, और इन्हें जब हम ऐड करेंगे तो आपके पास फाइनली क्या आएगा eighty nine by sixty.
minus one by two is equal to y. अब यहाँ पर देखिए सिक्सटी और टू, इसका जब हम एल सी एम लेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, सिक्सटी। सिक्सटी से डिवाइड किया तो one eighty nine into one, और देखिए टू से जब हम डिवाइड करेंगे तो आपके पास क्वेश्चन आएगा thirty, thirty into one thirty, eighty nine minus thirty आपके पास आंसर क्या आ गया, फिफ्टी नाइन बाई सिक्सटी। तो यहाँ पर जो y की वैल्यू है वो क्या है, फिफ्टी नाइन बाई सिक्सटी। मतलब उस टर्म में से अगर हम फिफ्टी नाइन बाई सिक्सटी आप इसको माइनस करते हैं तो आपके पास जो आंसर है वो क्या आएगा, वन बाई टू आएगा। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, देखिए ये आपका एमसीक्यूज है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या बोल रहा है, what should be added to minus five by sixteen to get seven by twenty four. अब देखिए अब ये बिल्कुल बैक टू बैक तीन स्टेटमेंट्स हैं, एक जैसे आए हैं। अब यहाँ पर देखिए ये बोल रहे हैं कि इस नंबर में मैं क्या ऐड करूँ कि आपका जो आंसर है वो सेवन बाई ट्वेंटी फोर आए। तो मैंने क्या मान लिया, let the number is y। तो according to question minus five by sixteen plus y is equal to seven by twenty four, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ गया, minus five by six plus y is equal to seven by twenty four. अब देखिए फाइव बाई सिक्सटीन को इक्वल टू के उस तरफ ले जाएंगे तो माइनस की टर्म क्या हो जाएगी, प्लस की हो जाएगी। तो तो देखिए y is equal to seven by twenty four plus five by sixteen. अब यहाँ पर देखिए twenty four and sixty four sorry twenty four and sixteen का जब हम एल सी एम निकालेंगे तो आपके पास क्या आएगा, फोर्टी एट। एल सी एम आप ऐसे निकाल सकते हैं, मैंने आपको यहाँ पर साइड में करके भी दिखा दिया है। तो यहाँ पर देखिए एल सी एम आया फोर्टी एट, ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे तो क्वोशेंट आएगा two, seven into two, sixteen से डिवाइड करेंगे क्वोशेंट आएगा three, five into three, seven into two fourteen, five into three fifteen, fourteen plus fifteen आपके पास आ गया क्या, twenty nine by forty eight. तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन सी है वो क्या है, करेक्ट आंसर है। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन भी कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये आपका क्या है, मे बी हॉट्स क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए इसे आपको सोल्व करना है। सोल्व करने के लिए देखिए जो हमने शुरू में क्वेश्चंस किए थे जिसके अंदर हम क्या करते थे कि सेम न्यूमरेटर या फिर सेम डिवीजर वाले जो न्यूमरेटर होते थे, डिनोमिनेटर होते थे, उन्हें हम क्या करते थे, एक साथ लिख लेते थे। तो यहाँ पर देखिए सेवन डिनोमिनेटर सेम है तो इन्हें हमने एक साथ लिख लिया, ठीक है। उसके बाद देखिए ट्वेल्व थ्री एंड सिक्स ये क्या है, मल्टीपल्स हैं, तो इन्हें भी हमने एक साथ लिख लिया और थ्री बाई फोर को हमने अलग से लिख लिया। अब इसे हम सॉल्व करेंगे तो देखिए सिंपली आपको डिनोमिनेटर कॉपी करना है, सिंबल जो है एज it is लिख देने हैं, माइनस फाइव प्लस टेन। तो माइनस फाइव प्लस टेन किया तो आपका प्लस का फाइव बाई सेवन आंसर आ गया, ठीक है, क्योंकि प्लस के टर्म बड़ी है। प्लस यहाँ पर देखिए ट्वेल्व थ्री एंड सिक्स, इसका एल सी एम आपके पास आएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व से डिवाइड किया one, one into one, three से जब हमने डिवाइड किया क्वोशेंट आया four, minus four minus one into four, six से डिवाइड करने पर क्वोशेंट आया आपके पास two, minus one into two.
तो अब यहाँ पर देखिए one into one one plus minus one into four minus का four minus one into two minus का टू। तो यहाँ पर फर्दर जब हम इसको सोल्व करेंगे तो वन माइनस सिक्स, देखिए दोनों टर्म माइनस किए हैं तो ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, one minus six divide by twelve plus three by four. तो यहाँ पर देखिए प्लस का वन है और माइनस का सिक्स है, तो फाइनली आपके पास आंसर क्या आएगा, माइनस का फाइव बाई ट्वेल्व। अब यहाँ तक तो जो है आपका जो हमने सेपरेट टर्म्स की थी उन, उनका सॉल्यूशन हो गया। अब इसके बाद देखिए हम इसको फर्दर सोल्व करेंगे, प्लस इंटू माइनस माइनस, तो सेवन ट्वेल्व एंड फोर, इसका जब आप एल सी एम लेंगे तो आपके पास क्या आएगा, एटी फोर। सेवन से डिवाइड करने पर क्वोशेंट आया ट्वेल्व, न्यूमरेटर है five, five into twelve, five twelve से डिवाइड किया तो आपका क्वोशेंट आएगा सेवन, तो five into seven plus four से जब आप डिवाइड करेंगे तो आपके पास आएगा twenty one, three into twenty one. Further इसे हम सोल्व कर लेते हैं, five into five into twelve sixty minus five into seven minus thirty five plus three into twenty one sixty three. इन्हें देखिए प्लस वाले टर्म्स को हम ऐड कर लेते हैं, sixty plus sixty three one hundred twenty three minus thirty five, ये आपके पास आ गया eighty eight by eighty four. इसे हम फोर के टेबल से कट करेंगे, फोर ये आपके पास आएगा twenty two by twenty one. जब हम इसको फोर के टेबल से कट करेंगे तो आपके पास आएगा twenty two by twenty one. अब देखिए ये है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, इसे जब हम इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, one complete one by twenty one is your answer, option C is your correct answer. तो स्टूडेंट्स इसी के साथ जो है आपकी एक्सरसाइज वन भी कंप्लीट हो चुकी है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपने एक्सरसाइज वन से स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और जो अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो उसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे चुका हूँ। आप हमारा टेलीग्राम का चैनल जो है उसे ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको पीडीएफ का लिंक भी मिल जाएगा। Thank you very much.